नमस्कार दर्शकों, आज हमारी चर्चा का विषय है Endometrial thickness. बहुत सारे पेशेंट्स हमारे से Endometrial thickness के बारे में क्वेश्चंस पूछते हैं, तो हम इस वीडियो में Endometrial thickness के बारे में थोड़ी डिटेल बताएंगे। Endometrial thickness का मतलब है जो बच्चेदानी की लाइनिंग है, जो बच्चेदानी के अंदर की तह है, उसकी जो थिकनेस है, जो हम अल्ट्रासाउंड पे मेजर करते हैं, उसको हम Endometrial thickness बोलते हैं। बच्चेदानी के अंदर की तीन Layers होती हैं, endometrium, मायोमेट्रियम और बाहर की जो लेयर होती है। जो अंदर वाली लेयर है उसके अंदर बेबी जो है वह बैठता है और ग्रो करता है, वही बच्चे को ब्लड सप्लाई देती है। यूट्रस के अंदर की लाइनिंग जो है उसकी थिकनेस नॉर्मली सेवन मिलीमीटर से फोर्टीन मिलीमीटर तक नॉर्मल मानी जाती है। अगर Endometrial thickness सेवन मिलीमीटर से कम होती है, जो हम अल्ट्रासाउंड पे मेजर करते हैं, तो उसको हम Thin endometrium बोलते हैं, और फोर्टीन मिलीमीटर से अगर ज़्यादा होती है तो हम उसको endometrial hyperplasia बोलते हैं। अब आईवीएफ के पेशेंट्स में normal endometrium होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर Endometrial thickness कम होगी तो जैसे कि अगर बीज को ज़मीन में डाला जाए तो बीज जो है वो ज़मीन में तभी चलेगा अगर वो उपजाऊ होगी और अच्छी होगी। तो इसी तरह से जो Endometrial thickness है वह उसकी क्वालिटी के बारे में भी बताती है, और अगर Endometrial thickness कम है तो इसका मतलब है कि इसके अंदर जब हम बेबी रखेंगे तो उसके चलने की संभावना कम हो जाएगी। अब Endometrial thickness के कम होने के क्या कारण है? अगर किसी लेडी की आ, सफाई हुई है, यानी कि यूट्रस के अंदर की लाइनिंग के अंदर कोई इंस्ट्रूमेंटेशन हुई है, या फिर किसी को पहले कभी बहुत क्रॉनिक इन्फेक्शन हुई है या टीबी हुई है, तो इसके कारण जो है Endometrial thickness कम हो जाती है। Endometrial thickness के कम होने पे हम डायग्नोसिस बनाते हैं सबसे पहले आईवीएफ शुरू करने से पहले कि इस पेशेंट की Endometrial thickness कम है, और हम आईवीएफ प्रोसीजर एक बार ही शुरू नहीं करते। पहले हम Endometrial thickness को सुधारते हैं और फिर ही आए हैं हम आईवीएफ प्रोसीजर शुरू करते हैं। अगर आईवीएफ करते करते पता चलता है कि ये पेशेंट की Thin endometrium है तो हम एम्ब्रियोज फ्रीज कर लेते हैं और वापस नहीं डालते। कुछ पेशेंट्स जो है वह Endometrial thickness अगर हम देखते हैं दवाइयों से तो वो कम आती है, मगर वो अपने नेचुरल साइकिल में Endometrial thickness अच्छी बना लेते हैं। तो हम किसी भी पेशेंट की Endometrial thickness के बारे में कमेंट करने से पहले उनकी एक नेचुरल साइकिल Endometrial thickness देखते हैं कि ये कितनी होती है। नेचुरल साइकिल में Endometrial thickness कई बारी normal आ जाती है, जिसके बाद हम आईवीएफ प्रोसीजर नेचुरल साइकिल में कर देते हैं, यानी कि embryo transfer natural cycle में कर देते हैं। अब Endometrial thickness जो है वह कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा भी होती है। यह एक तरह का अर्ली Cancer की निशानी है। Endometrial thickness ज़्यादा होने से भी आईवीएफ के सक्सेस रेट कम होते हैं। यह एक तरह का अर्ली Cancer की निशानी है, इसको हम endometrial Hyperplasia बोलते हैं। और इसमें जो है हम एक बारी अंदर की तह निकालते हैं और टेस्ट के लिए भेजते हैं देखने के लिए कि इसमें कोई Cancer की शंका तो नहीं है, और अगर होती है तो इसके लिए तीन महीने छः महीने प्रोजेस्ट्रोन की टैबलेट्स देते हैं जिससे ये ठीक होती है और उसके बाद ही आईवीएफ प्रोसीजर किया जा सकता है। क्योंकि किसी भी आईवीएफ प्रोसीजर से पहले हमारे लिए पेशेंट की जान और उसकी जो हेल्थ है वह सबसे प्राइम इंपॉर्टेंट है। अब अगला सवाल ये आता है कि अगर endometrium थिन है तो क्या वो कभी ऐसा हो सकता है कि कभी ठीक ही ना हो? अब कुछ पेशेंट्स की endometrial thickness सात या छः ऐसे होती है लोअर साइड पे, तो इसके लिए हम पहले अंदर दूरबीन डालते हैं जिसको हम हिस्ट्रोस्कोपी बोलते हैं। दूरबीन डालने से हम अंदर चेक करते हैं कि क्या ये endometrial thickness कम क्यों है, ये आपस में चिपकी हुई तो नहीं है, अंदर कभी औजार गया तो उसके कारण इन्फेक्शन होने के कारण एडहीजन फॉर्मेशन हो गई तो क्या endometrium आपस में चिपकी हुई तो नहीं है। तो अगर ऐसा होता है तो हम वहाँ वहाँ से छुड़ा देते हैं जहाँ से चिपकी होती है, और उससे भी हिस्ट्रोस्कोपी करने से भी, क्योंकि हम यूट्रस को पानी से फुलाते हैं तो इससे भी यूट्रस की ब्लड फ्लो काफ़ी बढ़ती है और endometrial thickness का एक तरह से ये इलाज भी है। यानी कि Thin endometrium के पेशेंट्स में अगर हिस्ट्रोस्कोपी की जाए तो बाद में अगर उनकी endometrium देखी जाए तो वह बढ़ गई होती है। कुछ एक्यूट इन्फेक्शंस होती हैं जिनकी Treatment की जाती है, उसके बाद endometrial thickness बेटर हो जाती है। मगर जो क्रॉनिक इन्फेक्शंस होती हैं, यानी कि जैसे टीबी जिसमें एंडोमेट्रियल बहुत कम होती है या बहुत ज़्यादा आपस में चिपकी होती है, ऐसे पेशेंट में प्रेगनेंसी अचीव करना मुश्किल होता है और ऐसे पेशेंट को कई बारी अगर उनके पास एक भी बच्चा नहीं होता तो उनको सरोगेसी की भी सलाह दी जाती है। फाइनली इस वीडियो के माध्यम से हम ये कहना चाहते हैं कि जब भी आपको डॉक्टर endometrial thickness के बारे में कुछ बताते हैं तो इस चीज़ को थोड़ा सीरियसली लेना है, क्योंकि Thin endometrium कई बारी पेशेंट्स को लगता है कि डॉक्टर ट्रांसफ़र नहीं कर रहे, ट्रांसफ़र रोक के बैठे हैं और endometrial thickness को लेके इतना सीरियस है। Endometrial thickness बहुत इंपॉर्टेंट है आईवीएफ के सक्सेस रेट अचीव करने के लिए। तो जब भी डॉक्टर आपको endometrial thickness के बारे में कुछ भी बताते हैं तो उनकी सलाह को सीरियसली लीजिए, उसको सुधारने के लिए वो जो भी आपको आगे कार्रवाई बताते हैं उसको फॉलो कीजिए और तभी फाइनली आईवीएफ के अच्छे सक्सेस रेट्स अचीव होंगे। फिर भी अगर आपको इस टॉपिक पे कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। आप इस चीज़ पे भी कमेंट कर सकते हैं, अगर कोई आपके मन में टॉपिक है जिसके बारे में हम और वीडियोस बनाएं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।